नमस्कार विध्यार्थी मित्रों तमारों हार्दिक स्वागत छे आपनी सवनी सैयारी यूटूब चैनल सरस्वतिय जिमा मित्रों आजे बात करवी छे तोरण छो अने विशे विग्णान ना पाठ नमर चवुद पाणी स्वाइधियनू संपण सोलिशन जोईशू ये पेला जो चैनल ने इंदर पर्थम वकताव्या होता चैनल सब्सक्राइब जरूर्थी करजो अने जो तमने विडियो गम्मे छे तो लाइक करजो अने तमारा मित्रों सुधी सेर करवानों भूलिशों ने हवे आपने सरुवत करीशू धूर्ण छव विशे विगिनान एकम नमर चवुद पाणी स्वाइधियनू संपण सोलिशन करीशू जे तमने परिक्सान इंदर खुब उप्योगी निवड से आज जवाबो तमें तमारा विगिनानी नोटबुक नी इंदर पन लखी सको छो आव उपरांत आपने चेनल नी अंदर तमाम विश्चिना स्वाइधिया शोलिशन साथे मुकुवम आवए छे तो ए पन तमें जोई सको जो होई आपने सरुवात करी सुष्वाइधिया तो तमारी नोटबुक ने बॉल्पिन ले न थाई जया होते यार प्रस्ण नमरी खाली जीगिया पूरू पेली खाली जीगिया छे पाणी नोँ वराल मों रूपांतर थवानी प्रक्रिया ने खाली जीगिया कहे छे तो बासपी पवन कहे छे एले के पाणी नोँ वराल मों जे रूपांतर थाई छे आ क्रिया ने बासपी पवन केवाम आवे छे 2. खाली जिगिया छे, पाणी नी वरालनों पाणी मां रूपांतर थवानी प्रकरियाने संधनन कहे छे 3. खाली जिगिया छे, एक वर्ष के वधारे समय सुधी वर्षाद नाव पड़े तो ते विश्तार मां खाली जिगिया कहे छे, तो दूसकार टी वधारे वर्षाद थी खाली जिगिया आवे छे तो पूर आवे छे बिजो प्रश्णा छे नीचे आ पेलू परतेक विध्यान सुते बाजपुत सर्जन अथ्वातो कनी पवनना कारणे छे ए तमारे लखवानू रेशे पेलू विध्यान से ए ठंडा पाणे थी भरेला गलास नी बहार नी सपाटी उपर पाणे ना टीमपानू देखावू तो ये मित्रों कनी पवन केहवाई छे तो तुमस जे शवार मा देखाई छे तेने कनी पवन केवाई छे डी पीना कपडा थी लुछवम्मा आवेलू बलेकबोड थोड़ा समयनी इंदर सुकाई जाये छे तो येनी केवाई छे बासपोस सर्जन औने ई गरम सालिया उपर पाणी छाटवाती वराल उत्पन थाई छे तो येने पाण बासपोस सर्जन केवाई छे तो आवी रिते आपने जिया विधानों छे अने जी प्रमाणे आवता होय प्रमाणे जवाब लखी सु त्यार बाद रशन नमत्राण निचेना माथी कयो विधान साचू छे तो ए छे के हवामा पाणी नी वराल मात्रा चोमा समाज हाजर होय छे तो आ विधान खोटू छे बी पाणी महाशागरो नदियो तथा सरोरो माथी बासपी बवन पामे छे परन्तु जमीन उपर थी बासपी बवन पामतू नथी तो आ विधान पाण खोटू छे C छे पाणी नो पाणी नी बासप मा रुपान तरन थाओ ए बासपी बवन तरीके उलखाय छे तो आ विधान के उचे? साचू छे त्यार बाद D. पाणी नो बास्पी भवन मात्रा सुरिय परकास मन धाये छे, तो आँ खोटू विदान छे अवानी उपरनी तरफ जियां वद्धू ठंडक होए छे, तियां पाणी नी वराल कनी पवन थाईने नानी नाने जलकनी काओ बनावे छे, तो आँ विदान साचु छे त्यार बाद प्रश्णो नमर चार, मानी लो के तमे तमारा स्कूल ना युनिफोम ने वर्षाद नी रूतू मों जड़पी सुकोवा मागो छो, तो शु तेने सगडी नी नजीक अथवा तो हीटर नी नजीक फिलावा थी, आ कार्यमों साहेता मल से, तमे तरो जवाब हाँ, वदारेत आपमान मों बाश्पी भवन ने क्रिया जड़पी बने चे, चूलो के हीटर पासे बिंजाई गयेला स्कूल युनिफोम राखता वदारेत आपमान ना लिदे जड़पी बाश्पी भवन थीते जल्दी सुकाई जाए छे प्रस्णो नमार पाच, एक पाणी नी ठंडी बोटल रेफ्रीज रेटर माथी बाहार काटो अने किटलाक समय पची तमे तेनी आजु बाजु पाणी ना गोल गोल टिमपा जोशो, तो केम मित्रो आउँ बने छे तो रेफ्रीज रेटर माथी पाणी नी बोटल बाहार काट दा, तेना संप्रक मों हवा मों रहेली बाश्प आवे छे, अने आ बाश्प नू खनी बवन थाए छे अने बाश्प ना टिमपा मों रुपां तर थाए छे ते थी बोटल नी बाहार नी सपाटी ऊपर टिमपा बाजिय चे तो तमे मित्रो फ्रीज नी अन्दर थी बोटल काट दा हसो, ये बोटल ना बार ना भागे आवा जीना-जीना पाने ना टिमपा जिय छे, ए तमे जोईा हसे अब यë अपने आगण वात करे शु प्रस्वन नमर 6 चस्माना लेंश साप करवा माटे लोंको तेना उपर फूंक मारे चे तो लेंश पलडी जाए चे लेंश कें पलडी जाए चे ते समझाओ तो मित्रो तमे पन जो चस्मा होए तो एन इंदे फूक मारी छो तो पलडी जलसे अने आज जाते पन प्रियोग तमे करी सको छो जयरे आपने फूक मारी जचीए त्यारे बेज युकत हवा बहार आवए छे आ हवा बाहरना वातावरना संप्रक्मा आवता भेज सवरूप धारन कराएचे तेथी चस्माना लेंज साप करवा तेने फूंक माता तेना उपर भेज जामे छे तो मित्रो तमने आ परियोग जाते पन जो तमारा घरे चस्मा होए तो तमें करी सको छो तेयार बाद आगलवात करी से प्रश्ना नमार साथ वादल केवी रिते बने छे तो तमें तियारे चोमासर रुतुने इंदर खणा बदा वादल जोया हसे तो वादल केवी रिते बने छे ते आपने आई लखी सु तो सुरियानी गर्मीने कारणे पाणीनू सतत वरालमा रूपांतर थाई छे पाणीनी वराल आकासमा उँचे चड़े छे जेम जेम आ बास्प उपर जाई छे तेम तेम ते ठंडी थती जाई छे परियाप्तों उन्चा ये बास्प वराल इटली बधी थंडी पड़ी जायचे के घनी बवन पामी पानी ना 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 टीमपा बनी जायचे जेने जलकणी का कहे चे आज नाने जलकणी कावना सम्मुती वादल बने चे ये वायू मा तरह चे तो आपने जी आकास मा जोईये ची है ए वादल आईथी जे पाणे नो बासपी बवन थाई इने वराल सवरूपे उपर जाये छे अने पछी तिमे तिमे थिमे ठंडी पड़ी अने जलकणी का बनाये छे अने जलकणी का आवी घणी बदी भीगी थाई इतले वादलनों के दरिक वादल नाना मोटा होए छे त्यार बाद प्रस्न नमर आट दूसकाल क्यारे पड़े छे तो कोई विस्तार में एक वर्स के तेना थी वदू समय माटे वर्साद न पड़े तो त्यां दूसकालनी स्तिती सर जाये छे आ घटनाने अनावरुष्टी पन कहे छे आ वि दूसकालनी परिस्तिती मोँ खोराक अने सारो प्राप्त करवो मुस्केल बने जाये छे आ मित्रो दूसकाल जे चे बवव खरो छे त्या वर्साद ना पड़वाना कारणे कही पन उग्तू न थे आने तेना थी मानास अने पशुवाना खोराक जे चे आनी इंदर अच्छा मांगो छो तो त्यार जे डिस्प्ले उपर एंड स्क्रीन चुवा मले रहे छे एना उपर क्लिक करेने सिधाज तमे पाठ नमर पंदर उपर पहुची ज़सो